सो हेलो बच्चों, क्या मेरी आवाज आ रही है क्लियर? हेलो बच्चों, क्या मेरी आवाज क्लियर है? जल्दी जल्दी आप लोग बताइए एक बार जी। सो हेलो बच्चों, बज चुके हैं शाम के सात और शिवम सर नहीं बल्कि divyanshi Maam है लाइव। तो आज बच्चों मेरी पहली क्लास है लाइव, जिसमें साथ साथ में आप लोग भी सपोर्ट करिएगा, कोशिश करिएगा मेरे साथ अच्छे से पढ़ने का आज की क्लास में। तो बच्चों ये हिंदी व्याकरण में आज जो हमारा Topic है बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे संबंधित आपके एग्जाम में बच्चों आते हैं बहुविकल्पी प्रश्न, और मुझे लगता है कि सर काफी संख्या में बच्चे जुड़ चुके होंगे। और बच्चों आज की क्लास में शिवम सर करेंगे पोल। जब हम लोग लास्ट में बहुविकल्पी प्रश्नों को करेंगे तो शिवम सर जो है पोल करेंगे साथ साथ में, तो काफी मजा आने वाला है आज की क्लास में आप सभी को। तो आज की क्लास में बच्चों बात करें तो class 10th में पेन सेलेक्ट कर लेते हैं, हाँ कलर रखते हैं सर ग्रीन। आज की क्लास में बच्चों 10th क्लास में हिंदी व्याकरण का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट Topic है समास। तो इसमें आपके सिलेबस में कौन-कौन से समास हैं उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आप सभी आ जाइए फटाफट, सभी बच्चे आ चुके होंगे शायद सर जी। तो हम लोग बात करें थे बच्चों कि आपके सिलेबस में जो है कि द्विगु समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास और कर्मधारय समास, ये है आपके सिलेबस में। तो सबसे पहले बच्चों हम लोग इनको देखेंगे कि क्या होता है, बहुत ही आसान तरीके से देखेंगे बच्चों, बहुत ही सरल शब्दों में भी देखेंगे। अगर इसके पहले आपने सभी ने नहीं पढ़ा है तो आज की क्लास में एक बार पढ़ने के बाद आपको दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी, और सिर्फ वही पढ़ेंगे बच्चों हम लोग जो आपके सिलेबस में है। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि यहाँ है कि एक बार समझ लें दोबारा पढ़ना नहीं पड़ेगा, तो ये वास्तव में सही है कि अगर आज की क्लास में एक बार आप लोगों ने समझ लिया तो आपको दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी। एग्जाम टाइम में सिर्फ आपको एक बार रिवाइज करना होगा बच्चों। तो सब, अ, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, फिर हम लोग लास्ट में बच्चों बहुविकल्पी प्रश्न भी करेंगे इनसे संबंधित, जिसमें आपको पोल भी मिलेगा, आप सभी साथ-साथ में आंसर करिएगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एकदम आसान शब्दों में कि आखिर समास होता क्या है। बस अपना भी जोश हमारे साथ ऐसे ही बनाए रखिएगा बच्चों, ताकि थोड़ा सा हम प्रयास करें और थोड़ा सा आप प्रयास करें और क्लास ये एक बेहतर बन जाए, ठीक है बच्चों। तो समास का अर्थ देखें एकदम सरल शब्दों में तो क्या होता है बच्चों, संक्षिप्त करना। अब आप सोचेंगे मैम संक्षिप्त करना मतलब इसको छोटा करना, ठीक है। अब इससे आसान शब्द तो आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकता है बच्चों।
तो समास का अर्थ ही क्या होता है? समास का मतलब होता है कि दो या दो से अधिक शब्द जब लिखे हो तो उसको छोटा करके एक शब्द बना दिया जाए, वही क्या कहलाता है बच्चों? समास कहलाता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि समास का अर्थ है संक्षिप्त करना। तो वही लिखा है बच्चों कि जब दो या दो से अधिक शब्दों को मिलाकर एक शब्द बना दिया जाता है तब उस प्रक्रिया को समास कहते हैं। तो इतना क्लियर है बच्चों? परिभाषा नहीं आएगी आपकी परीक्षा में, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अब उदाहरण देखते हैं बच्चों, जैसे पांच तंत्रों का समाहार। अब देखिए दो से अधिक शब्द हैं कि पांच तंत्रों का समाहार। अब एक शब्द में क्या बोलेंगे इसको बच्चों? पंचतंत्र। क्या आपको समझ में आया? इसीलिए मैंने बोला कि बहुविकल्पी करने, बहुविकल्पी प्रश्नों को करने से पहले आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए बच्चों। अभी उसके बाद हम लोग देखते हैं अगला उदाहरण, नीला है जो अंबर। अब एक शब्द में क्या बोलेंगे इसको बच्चों? नीलांबर। और फिर चंद्रमा के समान मुख। अब एक शब्द में क्या बोलेंगे बच्चों? चंद्रमुख। तो इसीलिए बोला कि इसको छोटा करना, मतलब एक शब्द में करना, यही क्या कहलाता है बच्चों? समास कहलाता है। पिता और पुत्र, तो यहाँ पर इसको क्या बोलेंगे? पिता और पुत्र, मतलब ऐसे लिखेंगे बच्चों, बीच में योजक चिन्ह लगेगा, पिता और पुत्र। तो यहाँ कोई भी कंफ्यूजन नहीं, हम लोगों ने समास का अर्थ देख लिया कि बस सिंपल शब्दों में आप याद रखिए कि समास का अर्थ होता है उसको छोटा करना, ठीक है, संक्षिप्त करना। अब आगे बढ़ते हैं, फटाफट देख लेते हैं बच्चों कि क्योंकि देखिए टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे आपका, क्योंकि आपका समय धीरे धीरे जितना एग्जाम के नजदीक आता जा रहा है उतना ही इंपॉर्टेंट होता जा रहा है, ठीक है बच्चों। तो समास के भेद की बात करें तो बच्चों ये छह होंगे, ठीक है। समास के कितने भेद होंगे? छह होंगे। फटाफट नाम देख लेते हैं इनके। द्विगु समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, ठीक है, और द्वंद्व समास, अव्ययी भाव समास और तत्पुरुष समास। यहाँ पर छह बताने का मतलब यह है बच्चों कि आपके एग्जाम में ऐसे प्रश्न बन सकता है कि आखिर समास के कितने भेद होते हैं, तब तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि हमारे सिलेबस में तो चार है और हमने चार पढ़े हैं, ठीक है, तो वहां से आपका गलत हो जाएगा। इसलिए ध्यान रखिएगा, अगर भेद पूछा जाए तो आप छह लिखेंगे, कोई समस्या नहीं। आगे बढ़ते, हाँ आगे बढ़ने से पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर हमारे सिलेबस में कौन-कौन से हैं और हमें पढ़ने कौन-कौन से हैं। तो बच्चों आपको पढ़ने हैं सिलेबस में द्विगु समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास और द्वंद्व समास, ठीक है बच्चों। तो ये चार आपको आपके सिलेबस में पढ़ने हैं। अब फटाफट हम लोग देख लेते हैं कि आखिर द्विगु समास क्या होता है, द्वंद्व समास क्या होता है, बहुव्रीहि और कर्मधारय समास क्या होता है। बहुत ही आसान शब्दों में देखेंगे, देखने के बाद फिर करेंगे मजेदार क्वेश्चन। चलिए सबसे पहला समास के भेद में बच्चों बात करें कि जो हमारा बहुत ही आसान समास है वो कौन सा है? द्विगु समास। ठीक है, तो द्विगु समास में बात करें तो देखिए इसका पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण होता है। पूर्व पद मतलब आपको समास में मिलेंगे बच्चों दो पद, ठीक है, एक होता है आपका पूर्व पद और दूसरा होता है आपका उत्तर पद। ठीक है बच्चों, तो इसमें अगर हम लोग बोले कि इसका जो पूर्व पद होता है मतलब जो पहला पद होता है इसका, वो संख्यावाचक विशेषण होता है, मतलब इसमें संख्या दी होती है सिंपल शब्दों में। ठीक है, हाँ, और क्या है बच्चों कि नवरत्न। अब इसके उदाहरण में देखते हैं, नवरत्न, नौ रत्नों का समूह, नौ देखो यहाँ पे संख्या आई है। अगला उदाहरण बात करें त्रिभुज, है ना, तीन भुजाओं का समूह, तो त्रिभुज की बात किया। अगला अगला उदाहरण क्या है? हाँ, त्रिभुज समझते ना, ये तीन भुजाओं का समूह, ये तीन भुजाएँ। मैथ्स तो अगर सर होते तो और भी अच्छे से बताते आप सभी को, लेकिन आप सभी तो पढ़ते और सर यहाँ साथ साथ में है बच्चों। ठीक है, पोल भी कर रहे हैं सर। अब देखिए नवरात्र जो कि आने वाले हैं, नौ रातों का समाहार, है ना, तो इसमें भी देखिए संख्या आ रही है ना। तो उसके बाद अगला उदाहरण बात करें चतुर्मास, चार महीनों का समूह, तो इसमें संख्या आ रही है बच्चों, तो इसलिए ये कौन सा है? द्विगु समास है। तो द्विगु समास समझने का बहुत ही आसान तरीका है कि जिसका पहला पद संख्यावाचक विशेषण होता है, मतलब वहां पर संख्या मिलती है। जैसे बच्चों इसके साथ साथ हो सकता है चतुर्मास, है ना, जैसे हम लोगों ने इसमें देखा चतुर्मास, नवरात्र, त्रिभुज, नवरत्न, है ना, इसी तरीके से जिन भी मतलब शब्दों में ऐसे संख्या मिलेंगी आपको, वो सभी क्या होंगे? द्विगु समास होंगे। तो टाइम नहीं वेस्ट करते हैं बच्चों, इतना आपको क्लियर है। अभी आगे बढ़ते हैं फटाफट। कर्मधारय समास की बात करें, जितना जितना आगे बढ़ेंगे उतना ही इंपॉर्टेंट होता जाएगा बच्चों। कर्मधारय समास में बात करें, और सर, सर मुझे एक बार संख्या बता दीजिए बच्चों की क्या है। अरे वाह, तो आज बस थोड़ा ऐसे ही अपना साथ बनाए रखिएगा हमारे साथ में, और कोशिश करिएगा साथ में समझने की, और मुझे भी बताइएगा कि कैसी लग रही है आपको क्लास। अब सुनिए, कर्मधारय समास में बच्चों बात करें तो देखिए इसमें पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद क्या होता है बच्चों? विशेष्य होता है। अब विशेषण आप समझते हैं क्या होता है, जिसमें विशेषता बताई जाती है, और विशेष क्या होता है बच्चों, जिसकी विशेषता बताई जाती है। जैसे मैंने मैंने कहा कि मोहन अच्छा है, है ना बच्चों, तो मोहन अच्छा है, मान लीजिए मैंने जल्दी जल्दी से लिखा, अब चलिए लिख देते हैं अच्छा है, तो यहाँ पर मोहन क्या है बच्चों, विशेष है क्योंकि इसकी विशेषता बताई जा रही है कि ये अच्छा है। तो विशेष्य और विशेषण समझ में आया, विशेषण है अच्छा और मोहन क्या है बच्चों? विशेष्य। तो यहाँ पर ये बोला है कि पूर्व पद क्या होगा बच्चों? विशेषण और उत्तर पद विशेष्य। जैसे काली मिर्च, उदाहरण में देखिए काली मिर्च मतलब काली है जो मिर्च, मिर्च की विशेषता बताई जा रही है कि वो काली है। ठीक है बच्चों, कोई कंफ्यूजन नहीं। नील कमल है ना, नीला है जो कमल, कमल को बताया जा रहा है कि वो कैसा है बच्चों? नीला है, विशेषता बताई जा रही है। तो हमारे ख्याल से आप सभी को समझ में आ रहा होगा। चंद्रमुखी, चंद्र के समान मुख वाली, इसकी भी विशेषता बताई जा रही है। अगला उदाहरण क्या है बच्चों? मृग नयनी, है ना, मृग के समान नेत्र वाली, इसमें भी विशेषता बताई जा रही है कि मृग के समान नेत्र वाली, उसके नेत्र को मृग के समान बताए जा रहे हैं। तो अभी जैसे पहला हम लोगों ने पढ़ा द्विगु समास जिसमें संख्या बताई जाए, फिर दूसरा हम लोगों ने पढ़ा कि कर्मधारय समास जिसमें पहला, इसमें क्या होता है, बस इतना आप ध्यान रखिएगा कि इसमें जो पहला पद होता है वो विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होता है, यानी विशेषता बताई जाती है। सिंपल बच्चों, आगे बढ़ते हैं जो कि सबसे अच्छा उदाहरण है। पहले समास है फिर इसके उदाहरण देखेंगे। हाँ, अ, फिर बहुव्रीहि समास में बच्चों बात करें तो ये हमारा भी आ, क्या है, फेवरेट है समास, हमें भी बहुत अच्छा लगता है इसको पढ़ के। ठीक है, तो इसमें क्या है बच्चों, इस समास में आए दोनों पदों को छोड़कर किसी तीसरे पद की प्रधानता रहती है। अभी हम लोगों ने बात किया कि उत्तर पद एक होता है पूर्व पद और दूसरा होता है बच्चों उत्तर पद, लेकिन बहुव्रीहि समास में क्या होता है कि दो पदों को छोड़कर किसी तीसरे पद की विशेषता बताई जाए, मतलब उसकी प्रधानता हो जाती है। आप बोलोगे मैम वो कैसे, तो चलिए देखते हैं उदाहरण क्या है बच्चों। पहला उदाहरण है हमारा जैसे दशानन। अब यहां पर बच्चों आप सभी ध्यान से सुनेगा क्योंकि यहीं से लोचा होता है आपके एग्जाम में, फिर आप मिस्टेक करके आ जाते हैं, फिर बोलेंगे मैंने तो समास बहुत अच्छे से पढ़ा था फिर भी मेरा कैसे गलत हो गया। तो देखिए कैसे होती है गलती आपसे। अभी पहले बात करते हैं दशानन, दस मुख है जिसके अर्थात रावण। अब देखिए दशानन दस और आनन का अर्थ जानते हैं बच्चों क्या होता है? आनन का मतलब होता है बच्चों मुख या मुंह बोले तो, है ना, मुख होता है आनन का मतलब। तो यहाँ पर एक पद हो गया दस, दूसरा पद हो गया हमारा उत्तर पद हो गया क्या, आनन मतलब मुख, और तीसरा पद क्या हो गया बच्चों, रावण। ठीक है, तो किसकी बात, मतलब तीसरा पद प्रधान हो रहा है कि दस मुख है जिसके, अर्थात रावण। अगला बात कर ले नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, अर्थात शिवजी। ठीक है बच्चों, तीसरा पद क्या निकला? शिवजी। फिर उसके बाद लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, अर्थात गणेश जी, ये है तीसरा पद। ठीक है बच्चों, इसलिए यहाँ पर क्या होगा? बहुव्रीहि समास होगा। गिरिधर, ठीक है, गिरि को धारण करने वाले अर्थात श्री कृष्ण। गिरि मतलब क्या होता है बच्चों? पहाड़ या पर्वत। और हम लोगों ने जब रसखान जी का आ, सवैये पढ़े थे उसमें पद्यांश में तो श्री कृष्ण के बारे में पढ़ा था और वहां ऐसे ये शब्द आया था। अब सुनिए, अब कहाँ बता रहे थे कि आपसे होती है मिस्टेक। अब देखिए बच्चों, जैसे ही आप देखेंगे दस, आपको दिख गई यहाँ संख्या, आप सोचेंगे मैम ने बोला था कि जहां पर संख्या आ जाए वो होगा द्विगु समास, लेकिन द्विगु समास बच्चों तब होगा जब तीसरा पद प्रधान नहीं होगा। आपको यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि दस मुख है जिसके अर्थात तीसरा पद निकल रहा है रावण, है ना बच्चों, तो यहाँ पर ये होगा बहुव्रीहि समास। अब इसमें नीलकंठ में बात करें, अब जैसे कभी-कभी ऐसे आ जाता है और मिस्टेक हो जाती है कि जैसे लिख के आ गया त्रिलोचन, है ना, त्रिलोचन लिख करके आ गया। अब बोलते हैं कि बताइए इसमें कौन सा समास है, बहुविकल्पी में आ जाता है ऐसा। तो आप क्या करते हैं, आपने देखा त्रि मतलब तीन, बताई गई है संख्या, तो यहाँ होगा द्विगु नहीं। त्रिलोचन, लोचन का म, आ, मतलब क्या होता है बच्चों? आंख, है ना। तीन है नेत्र जिसके, या बोले तो तीन है आंखें जिसकी, अर्थात किसकी बात हो रही है बच्चों? शिवजी, है ना। तो यहाँ पर संख्या देखेंगे तब जब देखेंगे अगर तीसरा पद प्रधान नहीं है हमारा तो वहां होगा द्विगु समास, और अगर हमारा तीसरा पद प्रधान होता है तो वहां होगा बहुव्रीहि समास। कोई समस्या नहीं है बच्चों। लंबोदर में बात करें तो लंबोदर में क्या होगा? एक दंत भी बोल सकते हैं। अब एक दंत आप देखेंगे और बोलेंगे कि मैम संख्या बता रहे हैं यहाँ पर, इसलिए द्विगु होगा। नहीं बच्चे, यहाँ नहीं होगा, यहाँ बहुव्रीहि समास होगा। एक दंत मतलब एक दांत है जिसके, अर्थात किसकी बात हो रही है बच्चों? गणेश जी की बात हो रही है। तो तीसरा पद प्रधान हो रहा है इसलिए बहुव्रीहि समास है। अब फटाफट, हाँ, बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। इतना आपको क्लियर हो गया होगा। और जो है हमारा चौथा मोस्ट इंपॉर्टेंट समास, वो क्या है? द्वंद्व समास। एक बार सुन लीजिएगा इसको ध्यान से, कभी कंफ्यूजन नहीं होगी। कैसे? और प्लीज एक बात और बच्चों आप सभी से कहना चाहते हैं कि जो बच्चे अगर देख रहे हैं तो प्लीज लाइक करने में कुछ भी नहीं जाता है, तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, इससे और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आगे अच्छा काम करने का भी मन करता है। ठीक है बच्चों, तो इसलिए लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ साथ में अपने साथ में पढ़ने वालों के साथ में भी इसको शेयर कर दीजिएगा।
चलिए, तो हम लोग बात कर रहे थे द्वंद्व समास की बच्चों, तो इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं। दोनों पद मतलब पूर्व पद भी और उत्तर पद भी क्या होता है, प्रधान होता है, और उनके बीच के संयोजक का क्या होता है बच्चों, लोप होता है। संयोजक में बात करें तो आपको ये शब्द मिलेंगे, एक तो मिलेगा बच्चों और, है ना, ऐसे मिलेगा, और दूसरे की बात करें तो बच्चों क्या होगा, तथा। तो ये इसका क्या होता है, लोप होता है। कैसे, तो इतना क्लियर है आपको कि इसमें दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, और संयोजक का क्या होता है, लोप होता है। और एक बच्चों आपको मेन बात बता दें कि इसमें योजक चिन्ह, आप जानते हैं ना, ऐसे लगाते हैं हम लोग डैश छोटा सा, इसको बोलते हैं योजक चिन्ह। आपको अधिकतर इनमें योजक चिन्ह मिलेगा, और मान लीजिए योजक चिन्ह आपको सब में नहीं मिलता है, लेकिन अगर आपको मिलेगा योजक चिन्ह और उसमें आपको ध्यान देना है कि अगर मिलता है आपको विलोम शब्द, और विलोम शब्द मिलता है बच्चों तो तुरंत पहचान लीजिए कि यहाँ पर क्या होगा, द्वंद्व समास होगा। ठीक है बच्चों, विलोम शब्द। अब कैसे उदाहरण में देखते हैं, तो इतनी बात क्लियर, दोनों पद प्रधान, योजक चिन्ह अधिकतर मिलेगा और विलोम शब्द तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है बच्चों, देखिए माता पिता, सबसे पहली बात योजक चिन्ह मिला, योजक चिन्ह तो मिला लेकिन साथ साथ में बच्चों विलोम शब्द भी मिला, और जब इसका समास विग्रह करेंगे तो माता और पिता, ठीक है, जब विग्रह करेंगे तो यहाँ पर आपको और या तथा मिलेगा। ठीक है बच्चों, ये दो आपको मिलेंगे संयोजक। उसके बाद बात करें पाप पुण्य की, है ना, तो योजक चिन्ह मिला और विलोम शब्द भी है साथ में। देखिए पाप और पुण्य, विग्रह करने पे देखिए पाप और पुण्य आ रहा है। उसके बाद थर्ड क्या है बच्चों उदाहरण हमारा, सुख दुख। अब देखिए सुख दुख में विलोम शब्द है ना, बिल्कुल है, योजक चिन्ह आपको लगा हुआ मिला, तो इसलिए मैंने बात करी कि योजक चिन्ह बच्चों आपको अधिकतर मिलेगा, सब में नहीं मिलेगा, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होगा, बिल्कुल होगा कि जिसमें योजक चिन्ह सब में नहीं लगा होगा। ठीक है बच्चों, तो विलोम शब्द आपको मिलेगा सुख दुख, विग्रह करने पर सुख और दुख, या बोल सकते हैं सुख तथा दुख। अब आगे अपना पराया विलोम शब्द है, बिल्कुल है, विग्रह करेंगे अपना और पराया, तो द्वंद्व समास में कोई भी आपको क्या द्वंद्व है, मतलब कोई भी कंफ्यूजन है, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो अभी हम लोगों ने देखिए बच्चों चार क्लियर कर लिए हैं जो कि आपके सिलेबस में है समास। पहला हम लोगों ने पढ़ा द्विगु समास, एक बार रिवाइज कर लेते हैं फटाफट, फिर आते हैं हम लोग अपने प्रश्नों पर जिसमें आएगी मजा, है ना। तो हम लोगों ने सबसे पहले पढ़ा बच्चों द्विगु समास। द्विगु समास में क्या होता है, जब पहला पद हमारा संख्यावाच संख्यावाचक विशेषण होता है, पहला पद। उसके बाद बात करें बच्चों हम लोगों ने कौन सा पढ़ा, कर्मधारय समास पढ़ा, जिसमें पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होता है। ठीक है बच्चों, उसके बाद थर्ड हम लोगों ने पढ़ा बहुव्रीहि समास। इसमें क्या होता है, दोनों पदों को छोड़कर बल्कि तीसरा पद क्या हो जाता है, प्रधान हो जाता है।
फिर चौथा हम लोगों ने पढ़ा द्वंद्व समास, इसमें क्या है, दोनों पद होते हैं, क्या प्रधान है ना, दोनों पद प्रधान होते हैं और संयोजक का लोप होता है, मतलब आपको जब भी विग्रह करेंगे तब और और तथा मिलेगा, योजक चिन्ह भी अधिकतर मिलेगा और साथ में बच्चों ये ध्यान रखिएगा कि विलोम शब्द मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, आते हैं अपने पहले प्रश्न पर। डायरेक्ट आ गया है बच्चों। क्या सर तैयार हैं आप पोल करने के लिए? और बच्चे भी किस जोश के साथ में हैं? हाँ, अब चलिए देखते हैं बच्चों पहला प्रश्न क्या है हमारा, क्योंकि अभी आप लोगों ने चारों को किया है अच्छे से तैयार, द्विगु, द्वंद्व, कर्म, कर्मधारय और बहुव्रीहि समास। पहला प्रश्न है हमारा बच्चों, चरण कमल में समास है, और फटाफट आंसर करिएगा बच्चों, ठीक है। चरण कमल में समास है तो यहाँ पर बोला जा रहा है बच्चों कर्मधारय समास है या फिर बहुव्रीहि समास है, द्वंद्व समास है या द्विगु समास है। तो आप जो है, हाँ, तो इसमें चरण कमल में बात करें बच्चों तो क्या बोला जा रहा है, पहले एक्सप्लेन कर देते हैं, ठीक है, और आपको भी क्लियर होगा कि कमल के समान चरण, विशेषता बताई जा रही है, कमल के समान चरण। तो बच्चों क्या होगा, ऐसे करके आप क्रॉस भी कर सकते हैं कि हाँ द्विगु तो होगा नहीं, ठीक है, कोई भी संख्या नहीं बताई जा रही, द्वंद्व तो बिल्कुल नहीं होगा। और बहुव्रीहि में बात करें तो कोई तीसरा पद नहीं आ रहा है बच्चों, तो बहुव्रीहि तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। अगर मैंने ऐसे बोला कि कमल के समान चरण, तो तीसरा अर्थ बिल्कुल नहीं आ रहा है, तो यहाँ कौन सा होगा बच्चों, कर्मधारय समास होगा। और कितने बच्चों ने, 55% बच्चों ने इसका किया है सही आंसर, सर ने बताया है ऐसा, ठीक है बच्चों, कर्मधारय होगा, क्यों होगा आपको क्लियर है, कोई भी डाउट नहीं है। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर और देखते हैं क्या होता है और क्या आप अच्छा रिस्पॉन्स करते हैं। तो अगला प्रश्न क्या है बच्चों, शताब्दी में समास है, ठीक है, जल्दी जल्दी आंसर करिएगा। कर्मधारय समास है बच्चों, या बहुव्रीहि समास है, या द्वंद्व समास है, द्विगु समास है। जब ऐसे प्रश्न मिलेंगे ना आपको परीक्षा में तो इतना ज्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है आपको। क्यों? क्योंकि बच्चों शताब्दी इसको पढ़ के ही आपको शत मतलब ये क्या संख्या का बोध हो रहा है ना, तो कौन सा समास होगा, बिल्कुल आसानी से लगा दीजिए द्विगु समास होगा, ठीक है। अरे <laughs> सर कह रहे बहत्तर परसेंट ए बोल रहे, कर्मधारय भैया क्यों होगा, शताब्दी, यहाँ पर तो संख्या की बात हो रही है बच्चों, तो कौन सा होगा, द्विगु समास होगा, ठीक है, द्विगु होगा यहाँ पर। और क्यों होगा, मैंने बोला कि यहाँ पर संख्या का बोध हो रहा है। सत... और प्लीज सभी लोग ना लाइक करते रहें, शेयर जरूर करते रहें, ये आप बहुत अच्छे से समझते हैं हर क्लास में, तो प्लीज जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है बच्चों। हाँ, तो यहाँ क्लियर है और सही जवाब क्या होगा बच्चों, द्विगु समास। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या होगा। क्या आप सभी तैयार हैं और कैसी लग रही है आज की क्लास, एक बार बताइएगा जरूर। हाँ चलिए, अगला प्रश्न है बच्चों तीसरा, फटाफट देखते हैं। सुख और बीच में लगा है योजक चिन्ह, दुख में समास है। जब भी ऐसा मिलेगा बच्चों तुरंत हमारी बात को याद कीजिएगा और क्या सोचिएगा कि विलोम शब्द आया है, योजक चिन्ह भी लगा है, तो इस कारण यहाँ पर क्या होगा बच्चों, क्या होगा सही जवाब क्या होगा? द्वंद्व समास होगा। क्यों? योजक चिन्ह भी मिला है आपको और मैंने अधिकतर इसकी बात करी थी। और सबसे जो मेन है बच्चों विलोम शब्द, ये पहचानने का सबसे अच्छा तरीका होता है बच्चों। हाँ, तो यहाँ पर बच्चों क्या होगा, सुख और दुख में कौन सा समास होगा? द्वंद्व समास होगा। मैंने जल्दी ही आंसर बता दिया क्या इसका, तो आपको कोई कंफ्यूजन तो नहीं? कितने बच्चे इसका सही जवाब कर रहे थे सर? 25% भैया पहली बार पढ़ रहे हैं लग रहा है, और पहली बार भी पढ़ रहे हैं तो इसके पहले तो बच्चों अभी हम लोगों ने पूरा क्लियर किया ना, तो उसको तो सुना होगा आपने ध्यान से, तो उसी के बेस पर करिए ना फटाफट आंसर। तो चलिए अगले प्रश्न करते हो, इस बार आपको देंगे थोड़ा सा टाइम बच्चों समझने का, ठीक है। द्विगु समास का उदाहरण चुनिए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ठीक है। द्विगु समास का उदाहरण चुनिए। तो देखिए बच्चों यहाँ अब क्या है बच्चों, चौमासा उदाहरण में, नवरत्न, पंचवटी या ये सभी। तो क्वेश्चन में क्या है बच्चों, द्विगु समास का उदाहरण चुनिए और आपको देखना है। अब हम थोड़ा सा टाइम भी देंगे आपको समझने का, जल्दी जल्दी करिए, इसका आंसर करिए, फिर हम लोग सही जवाब जानते हैं। सर क्या कह रहे थे? ओके हाँ, तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या था बच्चों, द्विगु समास का उदाहरण चुनिए। द्विगु समास की बात कर रहे हैं तो चौमासा अगर देखें तो इसमें संख्या बताई जा रही है, चौमासा चार महीनों का समाहार, चार संख्या बताई जा रही है। नवरत्न यहाँ नौ संख्या बताई जा रही है, ठीक है बच्चों, नौ रत्नों का समूह, ठीक है। और पंचवटी में वट वृक्ष होता है ना, तो पांच वट वृक्ष का समूह है यहाँ पर, तो यहाँ पर संख्या बताई जा रही है बच्चों, तो तीनों में बताई जा रही है संख्या, इसलिए होगा सही जवाब ये सभी। और आप सभी भी इसका सही जवाब कर रहे होंगे, है ना। तो यहाँ पर सर ने बताया है मुझे कि आप 43% बच्चे इसका करेक्ट जवाब दे रहे हैं। चलिए अगला देखते हैं बच्चों प्रश्न। तो यहाँ कोई भी कंफ्यूजन नहीं है, ये सभी होगा क्योंकि सभी में संख्या बताई जा रही है। द्विगु समास होता है जिसका पहला पद क्या होता है बच्चों, संख्यावाचक विशेषण होता है। फटाफट देखते हैं अगला प्रश्न जो कि फिफ्थ नंबर है, दशानन का समास विग्रह क्या होगा? दशानन का समास विग्रह पूछा है बच्चों और आपको टाइम दिया जाएगा। दस है मुख जिसके अर्थात रावण की बात हो रही है, या दस है मुख जिसके अर्थात विष्णु की बात हो रही है, या अगला जो ऑप्शन है बच्चों दस है आंखें जिसकी, पार्वती की बात हो रही है, दस है वस्त्र जिसके, है ना? तो यहाँ पर बताइए इसका सही जवाब क्या होगा, आपको टाइम भी मिलेगा, फटाफट जल्दी जल्दी जवाब करिए कि दसानन का समास विग्रह पूछा है। तो क्या होगा बच्चों इसका सही जवाब? ये तो बिल्कुल नहीं होगा, पार्वती जी भी बिल्कुल नहीं होगा, विष्णु भगवान नहीं होगा क्योंकि इनके दस मुख नहीं होते हैं, ठीक है बच्चों? तो यहाँ पर जो होगा वो क्या होगा, दस है मुख जिसके अर्थात रावण। सही जवाब होगा बच्चों ए, मतलब ये पहला, ठीक है। तो यहाँ कोई कंफ्यूजन नहीं। अच्छा, अगर हम ये पूछें कि बताइए यहाँ पर समास कौन सा है, द्विगु है, कर्मधारय है, बहुव्रीहि है, या फिर बोले तो द्वंद्व समास है, तो कौन सा होगा बच्चों दसानन में? हाँ, बहुव्रीहि समास होगा। और बच्चों की संख्या बढ़ रही है, सुन के मुझे अच्छा लगा। तो यहाँ क्या होगा बच्चों, बहुव्रीहि समास होगा। अगर मान लीजिए समास पूछ लेता है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं, आगे बढ़ते हैं और आते हैं फिर अपने अगले प्रश्न पर। और प्रश्न क्या है, हर्ष विषाद, है ना, ये है प्रश्न में समास है। कौन सा समास है बच्चों, फटाफट जवाब दीजिएगा इसका। कर्मधारय समास है, बहुव्रीहि समास है, द्वंद्व समास है या द्विगु समास है? तो बच्चों बिना डाउट के साथ में अगर ऐसा प्रश्न आता है तो इसमें आपसे मिस्टेक नहीं होनी चाहिए एग्जाम में। क्यों? क्योंकि देखिए बच्चों, हर्ष विषाद में बात करें तो सबसे पहले आप पहचानिए कि यहाँ विलोम शब्द आया है बच्चों, और विलोम शब्द आया है, आपको योजक चिन्ह भी मिल रहा है। अगर इसका विग्रह करेंगे तो क्या आएगा बच्चों, हर्ष और विषाद। और ये किसके लक्षण हैं, कौन से आ, समास के हैं, द्वंद्व समास के हैं मैम, है ना, बिल्कुल सही बोला, द्वंद्व समास के हैं। क्यों? क्योंकि विलोम शब्द आया है, योजक चिन्ह भी मिला है आपको, और साथ साथ में अगर विग्रह करते हैं, मान लीजिए आपको योजक नहीं पता, विलोम नहीं पता, तो छोड़ दीजिए, आप क्या करेंगे उसका विग्रह करके देख लीजिए, और विग्रह करके देखेंगे तो क्या आएगा, हर्ष और विषाद। तुरंत लगा दीजिए कि ये द्वंद्व समास होगा। ठीक है बच्चों, हाँ, तो ये हमारा सही जवाब होगा इसमें द्वंद्व समास, कोई कंफ्यूजन नहीं। अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर बच्चों, बिना टाइम वेस्ट किए, फालतू की बातें बिल्कुल नहीं होंगी इस क्लास में बच्चों। जैसा कि आप अभी तक अगर हमारी क्लास लगातार देख रहे होंगे तो आपको फाल मतलब जिस काम के लिए आए हैं सिर्फ वही करेंगे बच्चों क्लास में, है ना। फालतू की बातें करके अपना टाइम बिल्कुल नहीं वेस्ट करेंगे। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि गंगा यमुना का समास विग्रह है। अभी इसके पहले तुरंत क्या किया गया, एक्सप्लेन किया गया और ये पूछा है बच्चों इसमें समास विग्रह है पूछा गया है ना। तो गंगा और आपको योजक चिन्ह लगा हुआ मिला, विलोम शब्द मिला, तो यहाँ पर बच्चों जब विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा, और। तो इसका जो सही जवाब होगा बच्चों, ये प्लस लगा हुआ बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है, गंगा यमुना बिल्कुल नहीं होगा, गंगा और यमुना होगा इसका सही जवाब। और ये ज्यादातर बच्चे सही कर रहे होंगे इसका जवाब। कितने कर रहे हैं सर? 58% बच्चे। इसमें क्या कंफ्यूजन है बच्चों आपको?
ज्यादातर सी कैसे कर दिए, ऐसे नहीं होगा बच्चों बिल्कुल भी, ठीक है। योजक चिन्ह मिलेगा, विलोम शब्द मिलेगा, विग्रह करेंगे तो और, या फिर ज्यादा से ज्यादा आपको तथा लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है बच्चों, बस। और अगर अभी तक आपने मेरी क्लासेस को नहीं देखा है, रस, छंद, अलंकार, समास, ये पूरी हिंदी और आपको गद्य पद्य का इतिहास और गद्य के जितने भी चैप्टर हैं अभी, अब हम लोग शायद छह चैप्टर उसमें कंप्लीट कर चुके हैं, तो क्लासेस को देखिए बच्चों, एक बार देखिए, उसको कोशिश तो करिए पढ़ने की। लेकिन कुछ बच्चे हिंदी को सोच लेते हैं कि बाद में करेंगे बढ़िया, है ना, पंद्रह दिन पहले या एक महीने फिर वीडियो को ही देख लेंगे कि बीस दिन में कैसे करें तैयारी हिंदी की, वो बढ़िया मिल जाएगा आपको कोई भी, उसी बीस दिन में क्या कर देंगे पूरा। हाँ चलिए बढ़ते हैं आगे। तो सही जवाब पता चल गया बच्चों आपको। अब अगला जो हमारा प्रश्न है क्या है बच्चों, चार राहों का समूह में समास क्या है बच्चों? चार राहों का समूह पूछा है, ठीक है। तो यहां पर बोला है चार मार्ग या चौराहा या चार राह, या बोले तो इसमें इनमें से कोई भी नहीं, है ना। तो चार राहों का समूह में समास पूछा है। तो पहले बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? चार राह यहाँ नहीं होगा बच्चों, जो सही जवाब होगा वो क्या होगा? चौराहा, चार राहों का समूह, ठीक है। तो ये होगा बच्चों इसका सही जवाब। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ मान लीजिए अभी इसको हम हटा देते हैं, वरना बच्चे अभी कर लेंगे चीटिंग, वो मुझसे हो गया था मिस्टेक से पहले आ गया था आंसर, है ना। अगर मान लीजिए मैं यहाँ पूछ लूँ कि चार राहों का समूह मतलब चौराहा में कौन सा समास है बच्चों, तो कौन सा होगा? द्विगु समास होगा, बिल्कुल होगा। इसलिए होगा क्योंकि यहाँ संख्या बताई जा रही है चार राहों का समूह, है ना, तो इस कारण होगा यहाँ पर द्विगु समास। कोई कंफ्यूजन नहीं। अगला प्रश्न देखते हैं, बिल्कुल चर और अचर में कौन सा समास है बच्चों? चर और अचर, है ना, कर्मधारय समास है, बहुव्रीहि समास है, द्वंद्व समास है, द्विगु समास है। आपको और लगा हुआ मिला, ठीक है बच्चों। और सबसे पहली बात करें तो विलोम है चर और अचर, आंख बंद करके तुरंत लगा दीजिए बहुव्रीहि द्वंद्व समास, लगा सही रहे, मुंह से क्या निकल रहा है, द्वंद्व समास होगा बच्चों, ठीक है। और क्यों होगा? क्योंकि और आया है, विलोम शब्द है, इसी वजह से यहाँ पर क्या होगा? द्वंद्व समास होगा। बहुव्रीहि क्यों नहीं होगा? क्योंकि कोई तीसरा पद नहीं आ रहा है। द्विगु इसलिए नहीं होगा बच्चों कि कोई भी संख्या नहीं आ रही है। और कर्मधारय इसलिए नहीं होगा क्योंकि कोई विशेषता नहीं बताई जा रही है। चलिए, तो सही जवाब हमें पता चल गया है। अब बढ़ते हैं आगे। और प्लीज लाइक कर दीजिए सभी लोग, जितने भी लोग यहाँ मौजूद हैं कम से कम वो तो कर देना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, दसवां प्रश्न क्या आपको करके अच्छा लग रहा है, मजा आ रही है? और मजा ही तब आएगी जब आपने सही से समझा होगा या इसको पढ़ा होगा, ठीक है बच्चों, तभी मजा आएगी आपको। देखिए, वेद पुराण में कौन सा समास है?
वेद और पुराण, अब यहाँ पर बच्चों लगा हुआ है योजक चिन्ह और आया है यहाँ पर क्या, विलोम शब्द, ठीक है। तो यहाँ होगा कर्मधारय, बहुव्रीहि होगा या द्वंद्व होगा या द्विगु होगा। फटाफट बताइए। द्विगु बिल्कुल नहीं होगा बच्चों, क्यों नहीं होगा? क्योंकि कोई संख्या नहीं बताई जा रही है, ठीक है। वेद पुराण बहुव्रीहि नहीं होगा, कोई तीसरा अर्थ मतलब जो तीसरा पद है प्रधान नहीं हो रहा, कर्मधारय नहीं होगा, विशेषता नहीं बताई जा रही है, तो जो होगा सही जवाब क्या होगा बच्चों? द्वंद्व समास होगा, ठीक है। तो ये है सही जवाब और हमें लगता है काफी कम ही बच्चे इसका सही जवाब दे रहे होंगे। अरे वाह, 75 तो अच्छी बात है फिर कि 75 बच्चों ने इसका सही जवाब दिया है। हाँ, 75% बच्चों ने, ठीक है। हाँ, अगला जो इलेवेंथ क्वेश्चन है बच्चों, ये बढ़िया क्वेश्चन है, इसी का इंतजार कर रहे थे हम कि यहाँ से देखना अभी ज्यादातर बच्चों की मिस्टेक होगी यहाँ से। भीमार्जुन में कौन सा समास है बच्चों? कर्मधारय समास है, बहुव्रीहि समास है, द्वंद्व समास है या द्विगु समास है? और इसमें हम थोड़ा सा टाइम देंगे आपको बच्चों, थोड़ा सा आप भी समझ सकते हैं कि आखिर इसमें कौन सा समास है। और कभी भी बच्चों कंफ्यूजन हो तो पहले क्रॉस करना शुरू कर दीजिए, जो आपको लगे कि बिल्कुल नहीं होगा तुरंत क्रॉस करिए, तो आपको अच्छे से आप पहचान लेंगे सही जवाब इसका। तो अब हम बात करें, सबको मौका मिल गया होगा समझने का बच्चों। हाँ, तो भीमार्जुन में बात करें तो अभी देखिए द्विगु समास नहीं होगा बच्चों, कोई संख्या नहीं बताई जा रही है, बहुव्रीहि नहीं होगा, कर्मधारय भी नहीं होगा। अब बोलेंगे मैम द्वंद्व समास होगा, और द्वंद्व समास क्यों होगा? अभी तो आपने बताया मैम योजक चिन्ह आता है, लेकिन बच्चों मैंने ये भी बोला कि अधिकतर आता है, मतलब ऐसा भी होगा कि आपको योजक चिन्ह नहीं मिलेगा। और बच्चों यहाँ पर कभी भी आपको कंफ्यूजन हो, अभी मैंने उसके पहले भी बोला कि तुरंत उसका विग्रह कर दीजिए, समास का विग्रह कर दीजिए। मान लीजिए इसका विग्रह करते हैं आप तो क्या आ जाएगा? भीम और अर्जुन। क्या आ जाएगा बच्चों? भीम और अर्जुन, है ना। और आ गया बीच में, जब हम लोगों ने क्या किया, विग्रह कर दिया इसका। तो अब कोई कंफ्यूजन है आपको कि विग्रह कर दिया और आ गया संयोजक आ गया, इसलिए द्वंद्व समास हो जाएगा। तो बिना कंफ्यूजन के हम लोग आगे बढ़ते हैं, कोई आपको डाउट नहीं होना चाहिए, डाउट अगर है तो आगे नहीं बढ़िएगा, ठीक है बच्चों, कि और आ गया है संयोजक, इस वजह से यहाँ द्वंद्व समास होगा, ठीक है। चलिए, तो ये हमारा सही यहाँ पर जो जवाब होगा वो द्वंद्व होगा। आगे अपना देखते हैं हम लोग कौन सा प्रश्न आ गया है। हाँ, पीताम्बर में, ठीक है, लास्ट के प्रश्न काफी अच्छे हैं। पीताम्बर में कौन सा समास है बच्चों? तो बताइएगा आप सभी, कर्मधारय है, बहुव्रीहि है, द्वंद्व है, द्विगु है।
इसको ऐसे मान के चलिएगा कि आपने बहुत अच्छे से समास पढ़ा है और आज फाइनली ये सारे क्वेश्चन देख के आप आंसर कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो देखिए पीताम्बर में पूछा है कि कौन सा समास है, तो पहले क्रॉस कर दीजिए कि द्विगु नहीं होगा, है ना, कोई संख्या नहीं बताई जा रही है बच्चों, द्वंद्व भी नहीं होगा क्योंकि विग्रह करने पर भी कोई ऐसे नहीं आएगा, तो द्वंद्व भी नहीं होगा, क्रॉस कर दीजिए, कंफ्यूजन होती है आपको बहुव्रीहि समास और कर्मधारय समास में। ठीक है, तो क्या करेंगे, पीताम्बर, पीत मतलब क्या होता है बच्चों, पीत मतलब क्या होता है, पीला, है ना, पीत मतलब क्या होता है, पीला, और अंबर का मतलब क्या होता है बच्चों, अंबर का मतलब बोले तो क्या होता है, वस्त्र। तो पीले हैं वस्त्र जिसके, अर्थात श्री कृष्ण जी। तो यहाँ पर तीसरा पद हो रहा है प्रधान, तो यहाँ पर जो बच्चों सही जवाब होगा वो क्या होगा, बहुव्रीहि समास, और यही होगा बच्चों सही आंसर। अगर जिनको कंफ्यूजन हो रही है कि यहाँ कर्मधारय होगा, कर्मधारय नहीं होगा बच्चों, यहाँ हो रहा है तीसरा पद प्रधान। अगर आपके एग्जाम में ऐसे दोनों साथ में आते हैं तो आप ज्यादातर इसी को मानेंगे कि ये क्या होगा बच्चों, यहाँ पर बहुव्रीहि समास होगा, क्योंकि पीत मतलब पीले, अंबर मतलब वस्त्र, यानी पीले वस्त्र जिसके, अर्थात श्री कृष्ण। तो यहाँ पर सही जवाब होगा बच्चों बहुव्रीहि समास। और इसका कितने परसेंट बच्चों ने सही जवाब दिया है सर, हम जानना चाहते हैं। 37% बच्चों ने क्या किया है, इसका सही जवाब दिया है। तो बच्चों अभी तो कंफ्यूजन कोई भी नहीं है, अभी मैंने बोला कि पीले हैं वस्त्र जिसके, अर्थात श्री कृष्ण, कोई कंफ्यूजन नहीं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, और सर संख्या क्या वही टिकी हुई है बच्चों की? यस, गुड। अच्छा देखते हैं अपना तेरहवां प्रश्न बच्चों इसी जोश के साथ में। ठीक है, त्रिवेणी में कौन सा समास है, त्रिवेणी में कौन सा समास है, फटाफट जवाब दीजिए इसका, आपको टाइम देंगे, बिल्कुल देंगे कि कर्मधारय समास है बच्चों, बहुव्रीहि समास है, द्वंद्व समास है, द्विगु समास है। हम ऐसा चाहते हैं बच्चों कि अगर समास से संबंधित आपकी परीक्षा में ऐसे प्रश्न आते हैं तो आपसे कोई भी मिस्टेक ना हो, और बहुविकल्पी प्रश्न ही आएंगे आपके बोर्ड परीक्षा में। ठीक है बच्चों, तो कोई भी मिस्टेक ना हो, इसलिए ब-, एक बार बस ध्यान से समझ लीजिए, आपसे बिल्कुल मिस्टेक नहीं होगी, ये हमारी, हमारी गारंटी है, वादा कह सकते हैं ना। चलिए, तो त्रिवेणी की बात करें तो बच्चों त्रि मतलब क्या होता है, तीन, ठीक है, और वेणी की बात करें, वेणी मतलब क्या होता है बच्चों, नदियां, है ना, तो तीन नदियों का संगम या बोले तो समाहार। तो क्या होगा बच्चों, इसमें पूछा है कि कौन सा समास है, तो कर्मधारय, बहुव्रीहि, द्वंद्व या द्विगु। तो बच्चों संख्या बताई जा रही है और संख्या बताई जा रही है, तुरंत नोटिस करिए कि क्या कोई तीसरा पद तो नहीं आ रहा है, बिल्कुल नहीं, पद प्रधान हो रहा है तीसरा, तो यहाँ पर क्या होगा, द्विगु समास होगा, बस कोई कंफ्यूजन नहीं। ठीक है बच्चों, द्विगु समास। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर, और क्या है बच्चों? सप्त ऋषि का समास विग्रह कीजिए या है, है ना। तो ऑप्शन में देखिए बच्चों फटाफट, ऋषियों का समाहार, या बोले तो सात ऋषियों का समूह, या फिर सप्त ऋषि, या सात सिंधुओं का समूह। तो ये चार ऑप्शन है आपके सामने। आपको करना क्या है? समास विग्रह। अब हमको पढ़ाने के बाद ऐसा लग ही नहीं रहा है कि आज दिन में हमें जुकाम था, फीवर भी था साथ साथ में, लेकिन हमारे मन में ये भी था कि आज हमको बच्चों के सामने आना है लाइव, इसलिए देखिए पढ़ाते पढ़ाते हमारा फीवर भी लगता है गायब हो गया है। ठीक है, हमें भी काफ़ी अच्छा लग रहा है बच्चों आज पढ़ाते हुए। ठीक है, तो सप्त ऋषि का समास विग्रह क्या है बच्चों? जल्दी जल्दी आंसर करिए इसका कि ऋषियों का समाहार या सप्त मतलब क्या होता है बच्चों? सप्त, सप्त का मतलब होता है क्या होता है बच्चों? सात। और संख्या देखिए यहाँ पर कोई तीसरा पद प्रधान नहीं है, और विग्रह लेकिन पूछा है यहाँ, तो सात ऋषियों का समूह, बिना कंफ्यूजन के लगा दीजिए सही आंसर। ठीक है, सात ऋषियों का समूह। और अगर इसमें बात करें बच्चों कौन सा समास है, तो सिंपल है, द्विगु समास है, क्योंकि संख्या बताई गई है। ठीक, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और शायद हाँ ये है लास्ट प्रश्न बच्चों, अब कम से कम इसका सब लोग सही जवाब दे दीजिएगा। ठीक है, हाँ, और पूछा क्या है? लाभ हानि, वही जो सबसे अच्छा है और क्या है जहां से थोड़ी सी कंफ्यूजन बच्चों को हो जाती है। कौन सा समास है बच्चों यहाँ पर? कर्मधारय समास है, बहुव्रीहि समास है, द्वंद्व है या द्विगु है? और यहाँ लास्ट में हम जानना चाहते हैं बच्चे कितने सही जवाब दे रहे हैं, तो पहले बताएंगे हम इसका आंसर, फिर हम जानने की कोशिश करेंगे कि कितने बच्चे, कितने बच्चों ने सही जवाब दिया है। तो लाभ हानि में कौन सा समास है बच्चों? इस तरह का अगर प्रश्न आता है आप तुरंत देखिए योजक चिन्ह है, लेकिन योजक चिन्ह मैम ने बताया कि अधिकतर आता है, तो चलिए इसे स्किप करते हैं और देख लेते हैं कि यहाँ विलोम शब्द है। सबसे मेन बात विलोम शब्द है। और मान लीजिए अगर विलोम शब्द को भी स्किप करते हैं तो देख लेंगे कि अगर इसका विग्रह करेंगे तो यहाँ तो और आ जाएगा, तो जो यहाँ पर तो क्या हो जाएगा? लाभ और हानि। तो तीन ऐसी विशेषताएं हैं जिससे आप पहचान सकते हैं कि यहाँ द्वंद्व समास ही होगा, इसके अलावा कोई भी नहीं होगा। तो यहाँ कौन सा होगा बच्चों? द्वंद्व समास होगा, क्योंकि सबसे मेन बात कि यहाँ विलोम शब्द आया है, विलोम शब्द आया है, और अगर मान लीजिए इसका विग्रह करते हैं तो क्या आएगा? लाभ और हानि। कितने परसेंट बच्चों ने सही जवाब दिया है सर? 65। अच्छी बात है बच्चों, है ना। कम से कम जो बच्चे देखिए, जो बच्चे पहली बार भी पढ़ रहे होंगे ना, जिन्होंने आज की क्लास में पहली बार भी पढ़ा होगा, उनको कुछ तो समझ में जरूर आएगा, आया होगा, है ना बच्चों। तो आज की क्लास आपको कैसी लगी ये भी जरूर बताइएगा। और शायद ये था हमारा हाँ लास्ट प्रश्न। तो देखिए बच्चों, जैसा कि मैंने पहले भी कहा बच्चों कि आज की क्लास कर, आ, करने के बाद मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा और हम यह भी भूल गए कि हाँ वास्तव में आज हमारा गला भी खराब था, फीवर भी था, है ना, तो ये हम सब कुछ भूल चुके थे। हमें बहुत ही अच्छा लगा आज की क्लास में। अगर आप सभी ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे बच्चों तो हम प्रयास करेंगे डेली लाइव क्लास करने का, बस लेकिन अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा साथ में और मेहनत जरूर लगातार हर दिन करते रहिएगा, क्योंकि विद्यार्थी जीवन कैसा होता है बच्चों, ना आपको भागना है ना आपको रुकना है, बस दिन दिन आपको चलना है। यही विद्यार्थी जीवन की पहचान होती है बच्चों। तो इसी के साथ में आज की क्लास को हम यहीं पर करते हैं समाप्त। और मुझे लगा है आज की क्लास में काफ़ी ज़्यादा अच्छा। आप सभी को कैसा लगा है बच्चों, कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी है आज की क्लास आपको। और प्लीज़ लाइक शेयर एंड इस GYANODAY ke GURU ji चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye bye, take care. अब बोलेंगे सर।
बच्चों मैम को फीवर था, मैंने बहुत, अ, मैम को सबसे पहले तो थोड़ा सा फोर्स भी किया कि आज की लाइव क्लास लेनी है, और मैम को कोल्ड भी था, लेकिन मैम ने काफ़ी अच्छी तरीके से आप लोगों को समास पढ़ा दिया। मैम ने सिर्फ समास नहीं, मैम ने इससे पहले आपको रस, छंद, अलंकार और अगर हम बात करें तो गद्य पद्य, बहुत सारी चीज़ें मैम ने आपको ऑलरेडी पढ़ा रखी हैं। और अगर हम बात करें मेरे प्यारे बच्चे कि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है कि अगर आप इस पे अच्छा स्कोर नहीं करोगे तो आप जो टॉपर बनने का सपना देखे हो ना, ये पूरा नहीं हो पाएगा। ये तभी टॉपर बनने का सपना पूरा हो सकता है जब आप हर सब्जेक्ट में अच्छा मार्क्स लेके आओगे। तो हमारी तरफ से पूरी कोशिश है। देखो भाई, पिछले साल तो हम मैथ और साइंस इस चैनल पर देते थे, लेकिन फिर हमने देखा कि यार कुछ ना कुछ कमियां हैं, चलो हम कुछ और इम्प्रूव करते हैं। हमने मैथ और साइंस के साथ साथ आपको बच्चे हिंदी और इंग्लिश देना भी शुरू किया, और जिस तरीके का रिस्पांस आज आप लोगों का देखने को मिला है कि साढ़े पाँच सौ बच्चे लगभग जो है लाइव थे, ऐसा ही ये लाइव का बना रहना चाहिए। फिर मैम का हम एक टाइम सेट कर देंगे, और आप लोगों को मैम की क्लास कैसी लगी है ये आपको आज के कमेंट सेक्शन में बताना है मेरे बच्चे। कमेंट सेक्शन में, लाइव चैट में नहीं, कमेंट में जैसे वीडियो एंड होगा आप लोग कमेंट करके जाना, सब लोग कमेंट करके जाना कि ऐसे ही क्या मैम को और भी हम लाइव क्लास दिलाएं मैम की, जिससे आपके हिंदी के और टॉपिक जो है आपके स्ट्रांग हो सके, और साथ ही साथ इंग्लिश के भी। तो इसी तरीके से मैम का इंग्लिश का भी हम लाइव क्लास करवाएंगे, और क्या टाइम रखें वो आज हमें आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना कि हम किस टाइम पे मैम का लाइव क्लास रखें। ओके, चलिए फिर आज के लिए इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, मेहनत करते रहो, ऑल द वेरी बेस्ट। और हाँ, एक बात और बता देते हैं कि अभी जो है आठ बजे अभी हमारा मैथ का भी क्लास है, तो जो सात बजे होता था उसको आज हमने आठ बजे किया है, क्योंकि आज आज हमारा मैथ का जो इलेवेंथ का क्लास होता था ऐप पर उसमें छुट्टी है, तो इसलिए हमने अपना क्लास सोचा कि ऐसा करते हैं आठ बजे कर लेते हैं। तो मिलते हैं हम लोग आठ बजे, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much. सभी लोग यार वीडियो को लाइक कर दो जिन्होंने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है, ठीक है, क्योंकि लगभग दो ढाई हजार बच्चे इस वीडियो में रहे हैं पूरे टाइम में, लेकिन आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो प्लीज वीडियो को लाइक जल्दी से कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। Okay, thank you so much. मिलते हैं आठ बजे थोड़ी ही देर के बाद, लगभग बारह से तेरह मिनट के बाद फिर से मिलते हैं live. Bye, take care, thank you.